नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में RRB ALP का हम लोग इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। अभी तक जितनी भी शिफ्टों के RRB ALP के एग्ज़ाम हुए हैं, उन्हीं शिफ्टों के आधार पर हम लोग एक्सपेक्टेड क्वेश्चन देखेंगे जो कि आने वाले शिफ्टों के एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, एक वस्तु का अंकित मूल्य जो है, मतलब एमआरपी जो है, वो कितना है? एक सौ सत्तर रुपये। और विक्रय मूल्य कितना है, सेलिंग प्राइस, ये है वन थर्टी। तो यहाँ पर डिस्काउंट कितना मिल रहा है? तो डिस्काउंट आपको मिल रहा है चालीस। तो परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट बताना है, तो डिस्काउंट को ऊपर रखेंगे बटे में एमआरपी को नीचे, मतलब एक सौ सत्तर और इंटू हंड्रेड। एक जीरो से एक जीरो कटेगा तो ये आ जाएगा चार सौ बट्टे सत्रह। काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तेईस, तेईस पॉइंट तिरपन परसेंट। ये आपका आंसर आ जाएगा। तो option three is right answer. अगला है, एक शुष्क सेल में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित रहती है? तो ऑप्शन टू रासायनिक ऊर्जा के रूप में संग्रहित रहती है। अगला, उस विकल्प का चयन करें जो निम्नलिखित चित्र में त्रिकोणों की संख्या कुल संख्या दर्शाता है। कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए, ऊपर आपका एक ट्रायंगल ये बन रहा है, एक नीचे ये बन रहा है, एक ये बन रहा है और एक आपका बीच में बनना है। तो टोटल आपके कितने अभी हो गए, चार। और एक और आपका बनना है जो कि पूरा हो जाएगा ये, जहाँ से ग्रीन कलर से लाइन करने, तो टोटल आपके पाँच हो जाएंगे ट्रायंगल। तो option four is right answer. अगला, उस अक्षर समूह का चयन करें जो समूह से संबंधित नहीं है। तो देखिए ई, आई और ओ, ये सभी क्या होते हैं, वॉवेल होते हैं, स्वर होते हैं। लेकिन पी जो है वो आपका कॉन्सोनेंट होता है, व्यंजन होता है। तो जो बिलोंग नहीं करता है वो हो जाएगा पी, मतलब ऑप्शन टू एक। नेक्स्ट है, अगला है साठ का पंद्रह प्रतिशत, मतलब साठ का, का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, पंद्रह प्रतिशत मतलब पंद्रह बटे सौ किसके बराबर है? तो यहाँ पर क्वेश्चन, यहाँ पर जगह खाली हम मान लेते हैं एक्स के पैंतालीस प्रतिशत के बराबर है, तो पैंतालीस बटे सौ, सौ से सौ काटेंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस और तीन से ये साठ काटेंगे तो बीस आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, बीस। तो option four is right answer. अगला, प्रजनन के लिए फूलों में आवश्यक अंग कौन सा है? तो ऑप्शन एक पुंकेसर और स्त्री केसर। अगला, एक पौधे में इनमें से क्या एक बीज में परिवर्तित होता है? तो ऑप्शन एक बीजाणु। अगला, अक्षर समूहों के संबंधित युग्मों के लिए अनुपस्थित पद का चयन करें। जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं बी ई ए के।
बी का अल्फ़ाबेट कोड होता है दो, ई का कोड होता है पाँच, ए का होता है एक और के का होता है ग्यारह। इससे आपका क्या बनना है? E I F Q. E का कोड कितना होता है? पाँच, आई का होता है नौ, एफ का होता है छः और ओ का होता है पंद्रह। देखिए दो से पाँच बना, क्या हुआ? तीन जुड़ रहा है। पाँच से नौ बन रहा है तो आपका चार जुड़ रहा है, और एक से छः बन रहा है तो पाँच जुड़ रहा है, और ग्यारह से पंद्रह बन रहा है तो आपका क्या हो रहा है? चार जुड़ रहा है। यही तरीका लगाएंगे सेल के अल्फ़ाबेट कोड में। तो सेल के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, S A I L. S का कोड होता है उन्नीस, ए का होता है एक, आई का होता है नौ और एल का होता है बारह। पहले हम लोग तीन जोड़ेंगे, उन्नीस में तीन जोड़ेंगे तो बाईस आ जाएगा। अब चार जोड़ेंगे एक में तो पाँच आ जाएगा। अब छः जोड़ेंगे नौ में तो आपका पंद्रह आ जाएगा। अब लास्ट में चार जोड़ेंगे, बारह में चार तो सोलह आ जाएगा। इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। बाईस किसका होता है? वी का। पाँच किसका होता है? ई का। और पंद्रह किसका होता है? देखिए नौ में हम लोग क्या कर रहे हैं, नौ में छः जोड़ रहे हैं। नौ में हमें यहाँ पर पाँच जोड़ना है ना कि छः। पाँच जोड़ेंगे तो यहाँ पर चौदह आएगा, तो चौदह किसका होता है? एन का। और सोलह होता है पी का। ओके, यहाँ देखिए के से क्यू बना रहे हैं, के से क्यू, क्यू के का होता है कोड ग्यारह और क्यू का होता है सत्रह। तो यहाँ पर आपका कितना जुड़ रहा है? छः जुड़ रहा है। तो लास्ट में भी छः जोड़ेंगे, तो यहाँ पर छः जोड़ेंगे, बारह में छः जोड़ेंगे तो अट्ठारह आ जाएगा। अट्ठारह किसका होता है? आर का। तो बी ई एन आर आपका राइट आंसर, तो option two is right answer. अगला दिए गए चित्र को सही विकल्प के साथ पूरा करना है, तो कर लेते हैं गाइस। तो अब देखिए सबसे पहले तो हम लोग अंदर वाला ये छोटे-छोटे दो सर्किल हैं, इनको पूरा कर लेते हैं। ओके, तो और ये लाइनें दो पूरी कर लेते हैं इससे। तो जो सर्किल आपका जो जगह खाली है जो बनेगा वो बनेगा थ्री वाला, इसको फिट कर दीजिएगा यहाँ पर, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। अगला है, इनमें से कौन सा पदार्थ फ्लोरोसेंट ट्यूब में उपस्थित गैस की प्रकृति के आधार पर एक विशेष रंग के साथ चमकता है? तो ऑप्शन फोर प्लाज्मा। अगला, किसी एकल आवृत्ति की आवाज़ को क्या कहा जाता है? ऑप्शन फोर टोन कहा जाता है। अगला है पैंसठ इकसठ का वर्गमूल क्या होगा? तो ऑप्शन एक इक्यासी। अगला, किसी स्थिर वस्तु के स्थिर रहने या गतिशील वस्तु के उसी गति से गतिशील रहने की प्रक्रिया कहलाती है। तो ऑप्शन फोर जड़त्व कहलाती है, मोमेंटम। अगला, वृद्धि हार्मोन कार्य करता है, तो कैसा कार्य करता है? कभी-कभी विकास प्रोत्साहक और कभी-कभी विकास अवरोधक के रूप में। अगला है, कौन सा स्थायी ऊतक एक पौधे को कठोर और मजबूत बनाता है? तो ऑप्शन एक स्क्लेरे, स्क्लेरेनकाइमा।
अगला, किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? तो ऑप्शन फोर, इलेक्ट्रॉनों की गति। अगला, कौन सी आकृति उत्तर आकृति दी गई प्रश्न आकृति का सही दर्पण प्रतिबिंब होगा? देख सकते हैं आप। तो सबसे पहले दर्पण प्रतिबिंब के लिए एक बॉक्स बनाएंगे। दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है, लेफ्ट वाली चीज़ें राइट में आ जाएंगी, राइट वाली चीज़ें लेफ्ट में आ जाएंगी। तो देखिए ये आपका आदमी जो है और इसके साथ व्हीकल है, इसकी आकृति उल्टी हो जाएगी। कैसे बनेगी आपकी, बना देते हैं ऐसी, और साथ में एक इसे बना और एक पहिया हो गया, और एक इंसान आपका है, व्यक्ति है, और इस पर एक मुंड है और एक जुड़ा हुआ है, और इसको इससे मिला देंगे, ऐसा आपका बनेगा। ये किस में आ रहा है, डी में आ रहा है। अगला, निम्नलिखित में से कौन बादशाह अकबर के दरबार के नौ रत्न में से एक नहीं था? तो ऑप्शन थ्री उस्मान अली खान। अगला, पीएच मान में सात से चौदह तक की हुई वृद्धि किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो ओ एच आयन सांद्रता में वृद्धि। अगला है आपका कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन, देख लेते हैं आपका क्या कहता है। कथन आपका है कोई कोई भी आम जो है वो संतरा नहीं है, तो कोई भी आम जो होगा वो आपका संतरा नहीं होगा, ये आपका दिया हुआ है, क्रॉस लगा देंगे। और कोई भी संतरा सेब नहीं है, तो कोई भी संतरा आपका सेब नहीं है, ये भी क्रॉस। और कुछ आम क्या हैं, सेब हैं, कुछ आम जो हैं वो सेब हैं, तो ये वाला जो पोर्शन है वो आगे आ जाएगा। कुछ आम जो हैं वो सेब हो जाएंगे, आम का कुछ हिस्सा आपका सेब में चला जाएगा और दूर दूर तक संबंध नहीं है संतरे से, ऐसा आपका वेन डायग्राम बनेगा। और पहला है कोई भी सेब आम नहीं है, तो बिल्कुल कोई भी सेब आम नहीं है तो बिल्कुल गलत, पहला आपका सही हो जाएगा, ये आपका गलत हो जाएगा क्योंकि हैं। दूसरा कहता है कोई भी सेब संतरा नहीं है, बिल्कुल ये वाला आपका सही हो जाएगा। और कुछ संतरे आम हैं, संतरे का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है तो ये गलत, सभी सेब आम है ये भी गलत, तो आपका कौन सा सही हो जाएगा, दूसरा वाला निष्कर्ष सही हो जाएगा। अगला, यदि एक तार के माध्यम से प्रभावित होने वाली प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा आई है और एक इलेक्ट्रॉन का आवेश ई है तो टी सेकंड में प्रवाहित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या को किसके माध्यम से निर्धारित किया जा सकता है? तो ऑप्शन टू आई टी बटे ई। अगला, दिए गए वर्ण समूहों के संबंधित युग में अनुपस्थित पद का पता लगाएं। तो जो तरीका रामा से मारा बनने में लगेगा वही तरीका सीता से आगे बनने में लगेगा। तो रामा के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। इससे आपका क्या बनना है, मारा, एम ए आर ए।
ओके, देखिए गाइस, इसी प्रकार सीता को लिख लेते हैं एस I T A. तो सीता का आपका आंसर जो बनेगा वो एक बन जाएगा, टी आई एस ए. देखिए टी आपका आगे आ गया, आई इधर रहा, एस आपका पीछे चला गया, ए आपका वैसे ही रहा। पहले स्टार्टिंग के तीन अल्फ़ाबेट क्रॉस मल्टीप्लाई, देखिए ऊपर भी, और लास्ट वाला वैसे ही रहा। वही तरीका लगा आपका सीता में, तो ऑप्शन एक इज़ राइट आंसर. अगला है दी गई श्रृंखला में अनुपस्थित संख्या का चयन करें। अगला है चार से नौ बनाते हैं, चार में दो का मल्टीप्लाई और एक को जोड़ दिया। नौ से बीस बनाया, नौ में दो का मल्टीप्लाई और दो को जोड़ दिया। बीस से चौवालीस बना रहे हैं, बीस में दो का मल्टीप्लाई और चार को जोड़ देंगे। ये सभी क्या है आपके प्राइम नंबर हो जाएंगे। अगला प्राइम नंबर आपका क्या आ जाएगा, प्राइम नंबर तो नहीं होंगे, लेकिन चौवालीस में आप दो का मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका अट्ठासी आता है। अट्ठासी में आप कितना जुड़ेगा, आप कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर आपका कैसे निकलेगा, तरीका क्या लगेगा। अगला निम्नलिखित में से कौन सा लवण अम्लीय है, तो आपका आंसर बनेगा sodium carbonate, option four sodium carbonate. अगला है निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे या गर्म पानी के साथ अभिक्रिया नहीं करती, ऑप्शन एक एल्यूमिनियम। अगला दी गए प्रश्न आकृति दी गए उत्तर आकृतियों में से किसमें सन्निहित है, आप देख सकते हैं गाइस। सबसे पहले देखिए ये एल लेते हैं प्रॉब्लम फिगर का, देखिए बी में आ रहा आपका एल, और ये आपका एक भुजा है, ये भी जुड़ी हुई है, तो बी में पूरी की पूरी आकृति समाहित है। अगला आधुनिक आवर्त सारणी में धातुओं को कहाँ रखा गया है, तो ऑप्शन टू बाईं ओर रखा गया है। अगला है एक बाट बराबर क्या होता है, ऑप्शन टू एक जूल प्रति सेकेंड। अगला है तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के आधार पर वर्गीकृत करने का श्रेय किया जाता है, किसे जाता है, तो दमित्री मेंडलीव। अगला है, ये पुराने क्वेश्चन है, इसको नेगलेक्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन है ऐसी कौन सी धातु ऑक्साइड हैं जो अम्लों के साथ साथ क्षारों के साथ भी प्रतिक्रिया करते हैं, तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड। और आज का लास्ट है, कौन सा भारतीय राज्य सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, ऑप्शन थ्री मध्य प्रदेश एमपी। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।